तो नाइन्थ के स्टूडेंट आप सभी लोगों के लिए बहुत ही स्पेशल वीडियो लेकर आया हूं, Surface Area and Volume। अगर आपको पता होना चाहिए कि टेंथ क्लास में एक लेसन है जिसका नाम है mensuration. Mensuration टेंथ का सेवेंथ लेसन है दोस्तों ज्योमेट्री का, जिसके अंदर इस लेसन के जितने भी फॉर्मुलेज हैं सबकी रिक्वायरमेंट लगने वाली है। और आपको पता होगा कि टेंथ वाले इतना अच्छा रिस्पॉन्स दिखा रहे हैं और हम महाराष्ट्र में बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं। तो आप अगर नाइन्थ के स्टूडेंट हो तो प्लीज आप अपने दोस्तों तक इस वीडियो को भेजने की कोशिश करो, जिससे नाइन्थ की और भी चीजें आपके एग्जाम के टाइम तक बहुत सारी चीजें आपको मिलती रहे। तो चलते हैं दोस्तों, वन बाय वन चीजों को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको फॉर्मूले लर्न कराऊंगा इस लेक्चर में पूरा का पूरा। अगर आपने मेरा ये लेक्चर देख लिया तो फॉर्मूले पूरे के पूरे आपको याद हो जाएंगे, इसकी गारंटी मैं लेता हूँ। तो चलते हैं दोस्तों। देखो सबसे पहला क्यूबॉइड है। तो आपको ये क्यूबॉइड में सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि भाई क्यूबॉइड में लेंथ होता है, ब्रेथ होता है और हाइट होता है। तो दोस्तों अगर कभी भी इसके वॉल्यूम की बात आई, वॉल्यूम सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है सभी के लिए, और अगर आप नीचे कमेंट करोगे तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे क्या आएगा, length multiply by breadth multiply by height. तो ये आपको वॉल्यूम याद हो गया, बहुत ही सिंपल सा है। तो दोस्तों वैसे ही अगर आप देखोगे तो ये क्यूब है। क्यूब में अगर मैं बात करूं तो क्यूब के सभी साइड को हम एल कंसीडर करते हैं, क्योंकि इसके अंदर सभी साइड सेम होते हैं। इसमें एल बी एच हम नहीं लेते, सभी साइड को एल लेते हैं। तो दोस्तों अगर मैं इसके वॉल्यूम की बात करूं तो L into L into L क्या हो जाएगा दोस्तों, जैसे यहाँ पे L into B into H है, तो वैसे यहाँ पे एल थ्री टाइम मल्टीप्लाई करोगे तो डायरेक्ट आप क्या ले सकते हो दोस्तों, एल क्यूब। देखो ऐसे ही सिंपल तरीके से आप पूरा का पूरा फॉर्मूला याद हो जाएगा। अब देखो दोस्तों टोटल Surface Area की जहां पे बात आती है, बहुत ही सिंपल तरीके से ये भी है। देखो आपको एल बी एच पता होना चाहिए। देखो मैं यहाँ पे टू ले रहा हूं और यहाँ पे दोस्तों देखो मैं अंदर क्या लिख रहा हूँ, जस्ट आपको पता होना चाहिए। स्टार्टिंग में दो ले रहा हूँ तो यहाँ पे क्या हो गया दोस्तों एल बी, फिर क्या ले रहा हूँ दोस्तों लास्ट के दो, तो यहाँ पे क्या हो गया बी एच, और फिर फर्स्ट एंड लास्ट ले रहा हूँ दोस्तों क्या आएगा एल एच। हो गया पूरा का पूरा फॉर्मूला आपका याद हो गया। और दोस्तों अगर मैं वर्टिकल Surface Area की बात करूं तो वर्टिकल Surface Area भी बहुत ही सिंपल है दोस्तों। देखो यहाँ पे टू आएगा, यहाँ पे एल और बी को आप प्लस लोगे और एच यहाँ पे लोगे मल्टीप्लीकेशन में, या तो आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं टू एच और ब्रैकेट में एल प्लस बी ले सकते हो। तो बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है दोस्तों। देखो अगर आप टोटल Surface Area की यहाँ पे अगर आप बात करते हो क्यूब में, तो टोटल Surface Area अगर हम ध्यान से देखें तो यहाँ पे टोटल सिक्स फेसेस होते हैं। देखो एक फेस आपके सामने, एक पीछे, एक ऊपर, एक नीचे, एक बाजू में और एक इस साइड। तो टोटल ऐसे टोटल सिक्स फेसेस होते हैं। तो सिक्स फेसेस को हम डायरेक्ट कंसिडर कर सकते हैं six L square. L square मैंने इसलिए लिया क्योंकि इसके फेसेस स्क्वायर की तरह रहते हैं, तो इसलिए जो हम स्क्वायर का अगर हम एरिया कंसिडर कर रहे हैं तो साइड स्क्वायर होगा और इसका साइड दोस्तों एल है तो एल स्क्वायर होता है। और कितने साइड्स होते हैं टोटल सिक्स, तो सिक्स एल स्क्वायर याद हो गया। वर्टिकल Surface Area में हम दोस्तों बाजू वाला, ये वाला, इस साइड वाला, इस साइड वाला फेस लेते हैं, ऊपर नीचे वाला नहीं लेते। तो डायरेक्ट यहाँ पे इसलिए टोटल फोर फेस लेते हैं, इसलिए क्या आएगा फोर एल स्क्वायर। परफेक्टली पूरा का पूरा पार्ट हो गया। चलते हैं दोस्तों आगे। अब देखो भाई अगर सिलेंडर है, सिलेंडर में अगर हमें वॉल्यूम निकालना है तो देखो किसी भी चीज को अगर आपको वॉल्यूम निकालना है तो आप जो भी बेस में पार्ट है आप सबसे पहले उसका एरिया लिखो।
बेस में जो पार्ट है दोस्तों उसका एरिया है सर्कल है, तो पाई आर स्क्वायर होगा। बेस में सर्कल है, पाई आर स्क्वायर है, और कहां तक गया दोस्तों, हाइट तक। तो दोस्तों इसका डायरेक्ट बाय डायरेक्ट वॉल्यूम का फॉर्मूला बन गया। और दोस्तों अगर इसके वॉल्यूम का फॉर्मूला आपको अगर याद हो गया तो कोन का वॉल्यूम बहुत इजी हो जाता है। देखो सेम फॉर्मूला लिख रहा हूं, देखो ये पाई आर स्क्वायर एच, बस आगे वन बाय थ्री। मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको बहुत सारी चीजें मेरे साथ याद होते जा रही है। अब दोस्तों अगर मैं यहाँ पे चलूं आगे, तो यहाँ पे अगर मैं देखूं टोटल Surface Area अगर मुझे निकालना है तो उसके पहले मैं कर्व Surface Area निकालूंगा। कर्व मतलब देखो ये वाला जो पार्ट है ना, इस कर्व वाला पार्ट है, तो ये अपने को क्यूबॉइड और क्यूब में नहीं देखने को मिला, पर यहाँ पे कर्व वाला पार्ट है। तो ये कर्व वाला पार्ट अगर मैं निकालूं तो आपको सरकमफरेंस का फॉर्मूला याद होगा दोस्तों, सेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा। तो सरकमफरेंस का फॉर्मूला क्या है दोस्तों, टू पाई आर, और बस उसको एच से मल्टीप्लाई कर दो तो टू पाई आर एच हो गया। और अगर मैं टोटल Surface Area की बात करूं तो दोस्तों आपको क्या करना पता है, यहाँ पे आपको देखो यहाँ पे एक सर्कल है, ऊपर एक सर्कल है, मतलब यहाँ पे पाई आर स्क्वायर और ऊपर एक सर्कल है, तो ये क्या हो जाएगा टू पाई आर स्क्वायर. और साथ में कर्व Surface Area का फॉर्मूला क्या है दोस्तों, टू पाई आर एच है। ये दोनों को प्लस कर दो आपको टोटल Surface Area मिल जाएगा। इसमें से चाहिए तो आप देखो टू पाई आर कॉमन ले लो, तो अंदर एक आर बचा और यहाँ से दोस्तों एच बचा। तो ये देखो एक सिंपल सा फॉर्मूला कि यहाँ पे अगर आपको कभी भी निकालना है तो यहाँ पे देखो एक सर्कल है, ऊपर एक सर्कल है, दो सर्कल हो गए, तो क्या हो गया दोस्तों पाई आर स्क्वायर, तो क्या हो गया टू पाई आर स्क्वायर, और उसमें कर्व Surface Area को ऐड कर लो तो आपको फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट बाय डायरेक्ट लिख सकते हो दोस्तों टू पाई आर, और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों आर प्लस एच। अभी तक आपको बहुत सारे लोगों ने बोला होगा यार फॉर्मूला तो याद करना होगा, पर अब आपको फील हो रहा है कि यार फॉर्मूला जो है वो याद करने की जरूरत नहीं है, आप बहुत अच्छे से चीजें कवर कर सकते हो। यस, एरिया ऑफ बेस अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसका बेस क्या है, सर्कल है, तो सर्कल का एरिया क्या होता है दोस्तों पाई आर स्क्वायर, हो गया याद। अगर हम देखें कर्व Surface Area, इसका कर्व Surface Area दोस्तों होता है पाई आर एल, ये आपको पता होना चाहिए। आपके मन में आ रहा होगा सर एल क्या है, तो एल मतलब यहाँ पे दोस्तों स्लैंट हाइट है, और हमेशा जो परपेंडिकुलर हाइट है वो हमेशा हम सीधा लेते हैं, पर ये स्लैंट हाइट को हम एल कंसीडर करते हैं, और दोस्तों ये आर है। तो यहाँ पे एक अगर हम सेवेंथ क्लास वाला पाइथागोरस अगर अप्लाई करें तो एक और फॉर्मूला बनता है दोस्तों, L square which is equal to H square plus R square. चाहिए तो आप ये एल ऐसे लिख के ये अंडर रूट में भी आप लिख सकते हो। अब दोस्तों ये देखो ये सभी फॉर्मूले हो गए। अब टोटल Surface Area अगर आपको निकालना तो क्या करना है दोस्तों, बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है, कोई दिक्कत नहीं है। आपको देखो नीचे एक सर्कल है, नीचे एक सर्कल है, मतलब क्या है दोस्तों पाई आर स्क्वायर. और दोस्तों आपको पता है कि ऊपर कर्व वाला पार्ट है, देखो ना ये कर्व वाला पार्ट है, तो कर्व वाला पार्ट है मतलब कर्व Surface Area आपको पता है दोस्तों पाई आर एल, दोनों को प्लस कर दो हो गया। सर हमारे बुक में तो ऐसा नहीं है, वेट अब आपके बुक में दिखाता हूँ कैसा है दोस्तों। देखो पाई आर आप अगर बाहर लेते हो तो अंदर एक आर बचता है, आर प्लस है।
हो गया। अब ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद दो बहुत ही स्पेशल फॉर्मूले ये दोनों ही स्पेशल फॉर्मूले आपको बहुत अच्छे तरीके से कवर करना है दोस्तों। और इसके ऊपर बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन, इवन टेंथ क्लास में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये भी आपको बहुत अच्छे तरीके से पता होना चाहिए। जैसे अगर मैं स्पीयर की बात करूं तो दोस्तों यहाँ पे अगर मैं बोलूं तो यहाँ पे हम क्या लेंगे दोस्तों, surface, surface area of sphere. देखो मैं यहाँ पे ले रहा हूं Surface Area of sphere. तो दोस्तों यहाँ पे अगर मैं Surface Area की बात करूं तो ये क्या आएगा दोस्तों, four pi r square, pi r square multiply by four है। और अगर मैं यहाँ पे वॉल्यूम की बात करूं तो वॉल्यूम इसका मस्त है दोस्तों, four by three pi r cube है दोस्तों। ये चीज ध्यान रखना, बहुत सारे लोग गलत लिखते हैं। हेमिस्फीयर में अगर मैं वॉल्यूम की बात करूं तो वॉल्यूम क्या है दोस्तों, फोर का आधा कितना होता है, टू, टू बाय थ्री, आगे का सब सेम है, पाई आर क्यूब हो गया। और मैं अगर सब यहाँ पे बात करूं, यहाँ पे Surface Area, तो अगर आप हेमिस्फीयर अगर आप देखोगे तो हेमिस्फीयर दोस्तों देखो ऐसा रहता है। तो हेमिस्फीयर ऐसा रहता है, मतलब इसमें भी कर्व पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, इसमें तो पूरा का पूरा कर्व पार्ट दिखाई देता है। तो कर्व पार्ट अगर आप ले रहे हो तो यहाँ पे आप ले सकते हो एक और फॉर्मूला, ऐसे लिख सकते हो, curve surface area, curve surface area of hemisphere, just इसका आधा होगा दोस्तों टू पाई आर स्क्वायर. हाँ, बट अगर आप ध्यान से देखोगे तो इस, ये दोनों तो एक फॉर्मूले आपके दिमाग में बैठ गए, पर एक स्पेशल फॉर्मूला आता है जो इसके अंदर पाया जाता है, जिसको हम क्या बोलते हैं दोस्तों, टोटल Surface Area. अगर हेमिस्फीयर में कभी भी टोटल Surface Area आया तो भाई कर्व वाला तो आपको फॉर्मूला पता है, पर ऊपर एक सर्कल दिख रहा है, तो अगर इसमें एक और सर्कल के फॉर्मूले को ऐड कर देते हो, सर्कल का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, तो दोस्तों ये कितना हो जाएगा, थ्री पाई आर स्क्वायर. बहुत ही सिंपल तरीके से पूरा का पूरा हमने फॉर्मूला कवर कर दिया। अब मुझे ऐसा लग रहा है कि जब मैं लेक्चर्स वाली चीजें लूंगा तो अगर आप नीचे कमेंट करोगे तो एक ही लेक्चर्स में हम बहुत सारी चीजें कवर कर देंगे। अब फॉर्मूले अगर सबसे पहले आप अपने दिमाग में बैठा लो, आप कोई भी सम आप सॉल्व कर सकते हो। तो मैंने आपकी चीजों को बहुत ही ईजी कर दिया है। वीडियो को याद से लाइक कर देना, नीचे कमेंट करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।